Hello and welcome to Bitinning. साथ में मिलकर शुरू करते हैं ज़िंदगी की दूसरी दूसरी इनिंग और Crypto Ki Taaza Khabar में फिर से आपका स्वागत है। बिटकॉइन 45,000 यूएस डॉलर से ऊपर चला गया है। लोगों को लग रहा है कि बिटकॉइन अप्रूव हो गया है, ऐसे ही लग रहा है ना, क्योंकि खुशियां तो इस तरीके की मनाई जा रही है जैसे साढ़े चार लाख यूएस डॉलर पे पहुंच गया हो। यार देखो, खुशियां मनाने का रीज़न भी है क्योंकि लोगों ने दो साल से बेयर मार्केट देखी है और अब जो बिटकॉइन का जो स्पॉट ETF की अप्रूवल जो है ना, इसकी आशा के, के लिए मतलब मैं भी इनफैक्ट एक्साइटेड हूँ। बहुत सारे लोग, पूरी इंडस्ट्री इस, इस न्यूज़ पे डिपेंड कर रही है और लोगों को लग रहा है कि यार ये ऑलमोस्ट ETF क्लियर हो गया है। लोगों को इसलिए भी लग रहा है क्योंकि जिस तरीके से जो एप्लीकेंट्स हैं, जो बिटकॉइन के, अ, जो स्पॉट ETF के जो एप्लीकेंट्स हैं, वो भी बहुत ज़्यादा, अ, कॉन्फिडेंट नजर आ रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए ये कॉन्फिडेंस क्यों ये नज़र आ रहा है, क्यों, क्या ऐसी वजह है, कौन-कौन से वो आर्टिकल हैं, क्या वो फैक्ट्स हैं जिसकी वजह से ये लोग इतना कॉन्फिडेंट नज़र आ रहे हैं, उसको मैं आप यहाँ पे शेयर करने की कोशिश करता हूँ। फिर आप, आपको लगेगा कि नहीं यार, अ, कॉन्फिडेंस, अ, कॉन्फिडेंट दिखना जो है वो जायज़ है, ठीक है। तो मैं स्क्रीन को शेयर करता हूँ। ब्लैक रॉक है, जैसे ब्लैक रॉक क्या कह रहा है, एक, एक इंटरव्यू के दौरान वो कह रहा है कि बिटकॉइन का जो स्पॉट ETF है वो इ-, इस, अ, वेडनेसडे, अ, यू नो अप्रूव हो सकता है। तो ब्लैक रॉक बड़ा कॉन्फिडेंट दिख रहा है। आज मंडे है, ट्यूसडे यू नो, अ, वेडनेसडे को, अ, ये अप्रूव होता दिख रहा है, राइट। तो ये ब्लैक रॉक का कहना है। अब इतना कॉन्फिडेंस आप क्यों दिखा रहे हो? कुछ ना कुछ आपके पास इनपुट है तभी तो आप इतना कॉन्फिडेंस दिखा रहे हो ना। बैरी सिल्बर्ट जो कि ग्रे स्केल का फाउंडर सीईओ है, वो ट्वीट कर रहा है this week is going to be big, you know. तो अब week is going to be big means एक ही चीज़ हो सकती है, क्योंकि सबसे बड़ा फायदा, सबसे बड़ा जो फंड होने वाला है वो यू नो ग्रे स्केल होगा। अगर ग्रे स्केल का जो टोटल जो फंड है वो अगर ETF में कन्वर्ट होता है तो ग्रे स्केल मतलब डे वन से ये ब्लैक रॉक से भी बड़ा यू नो फंड होगा। अ, जैसे ये ब्लैक रॉक, जैसे ये बिटकॉइन स्पॉट ETF अप्रूव होता है। तो बैरी सिल्बर्ट भी कह रहा है कि week is equal to great, BlackRock कह रहा है कि वेडनेसडे तक अप्रूव हो जाएगा। तो यहाँ से लगता है कि हाँ यार, ये ऑलमोस्ट इनके हाथ में सारी चीज़ें, इनको स-, पता है कि बिटकॉइन का जो ETF है वो अप्रूव हो रहा है ऑलमोस्ट। यहाँ पे, यहाँ पे अब ये न्यूज़ आने लग गई कि ब्लैक रॉक जो है वो दो बिलियन यूएस डॉलर जो है जेब में लेके बैठा है कि बिटकॉइन का जो स्पॉट ETF का जो लॉन्च होगा वो दो बिलियन यूएस डॉलर के साथ वो शुरू करेगा फंड को, राइट। तो हमने देखा कि बिटवाइज जो है और बहुत सारे जो जितने भी हैं सब लोग जो है दस दस मिलियन यूएस डॉलर की बात सुनने में आ रही थी, लेकिन अब ये देखने में आ रहा है कि दो बिलियन यूएस डॉलर के साथ वो, अ, शुरुआत कर सकता है। और मैंने इसको एक ट्वीट में भी कवर किया, वो मैं उसको बाद में कवर करूंगा। आप यहाँ देख सकते हो कि एक और वजह है कि लोगों को लग रहा है क्यों बिटकॉइन का स्पॉट ETF अप्रूव हो गया, क्योंकि एसईसी ने भी एक वार्निंग इशू करी अपनी वेबसाइट पे, जहां पे वो कह रहे हैं फोमो नहीं करना है। वो कह रहे हैं कि क्योंकि ETF की न्यूज़ इतनी ज़्यादा हर न्यूज़ आर्टिकल, हर न्यूज़, अ, मीडिया कवर कर रहा है, तो एसईसी ने ये इशू की है वार्निंग कि यार फोमो नहीं करना है। जो यूज़र्स हैं, जो यूएस के अंदर जो इन्वेस्टर्स हैं, सिटी जो वहाँ के यूएस के, उनको बोला है कि फोमो नहीं करना है, राइट। तो ये बड़ी अजीबोगरीब न्यूज़ है। एक तरफ आप, अ, बिटकॉइन का spot ETF you know approve कर रहे हो और उसके अप्रूव करने से पहले आप ये इशू कर रहे हो वार्निंग के फोमो नहीं करना है। तो लोग तो फोमो करेंगे क्योंकि जब एक बार आप बिटकॉइन का स्पॉट ETF आ जाएगा तो आप रिटेल को रोक नहीं पाओगे, इंस्टीट्यूशंस को रोक नहीं पाओगे। तो इस तरह के प्रोडक्ट का, का कहीं ना कहीं लोग वेट कर रहे थे, खासकर जो बड़े-बड़े जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं और जो हाई नेट वर्थ इंडिविजुअल्स हैं, ठीक है। आ, उसके बाद हम देखते हैं कि वॉर की जो शुरू हो गई है इन टर्म्स ऑफ फीस, तो फीस वॉर शुरू हो गई है। अगर आप देखो बिटकॉइन आर्काइव ये हैंडल है, इसने कैलकुलेशन करी है, इसने डेटा उठाया जिसमें फिडेलिटी की फीस है 0.39%, अगर आप देखो ब्लैक रॉक की 0.20%, आर्क इन्वेस्ट करा कि पहले छह महीने जब तक उसका one billion US dollar worth of asset under management नहीं होता तो 0%, उसके बाद 0.25%, वैनेक 0.25%, ये भी कह रहा है पॉइंट, ये भी गैलेक्सी इन्वेस्को भी कह रहा है 0% छह महीने तक, जब तक पाँच भी, उसके बाद 0.59%, Grayscale 1.5%, Bitwise you know 0% for six months जब तक, या 1 billion US dollar asset under management उसका 0.4। इनफैक्ट सबसे ज़्यादा कॉम्पिटिटिव जो है वो बिटवाइज का लग रहा है, क्योंकि बिटवाइज का पहले छः महीने तक जीरो है, उसका 0.24% है। अ, तो अगर आप देखो 0.24% किसी का नहीं है। इनफैक्ट ये 0.20 यहाँ पे भी अगर आप देखो ब्लैक रॉक का भी सस्ता है लेकिन फीस, लेकिन इनका फिर भी 0.330% है, you know after 12 months, इनका पहले छह महीने 0% है। तो मुझे लगता है Bitwise is the most economical, Grayscale is huge 1.5%। तो ये फीस कमाने की यू नो मंशा है, कम फीस कमाना चाहती हैं सारी कंपनियां। आप सोच सकते हो जब बिलियंस में, ट्रिलियंस में जब ये फंड्स होंगे, जब इसमें ट्रेड होगा, तो ये कि इतनी ये जो फीस है, how much potential they have to earn, right. तो ये इसीलिए इतनी सारी जो ये 11-12 कंपनीज हैं, 13 कंपनीज हैं, ये अर्निंग पोटेंशियल को देख के ही इस, इस अ, इ, इ, इन्होंने बिटकॉइन का जो स्पॉट ETF है वो अप्लाई किया है, यही सारी अर्निंग्स देख के, ठीक है ना। उसके बाद हम चलते हैं कि कितना पैसा आ सकता है अगले कुछ हफ्तों में, जैसे स्पॉट ETF अप्रूव होता है। तो मैंने एक ट्वीट किया था, उस ट्वीट के अंदर मैंने बोला कि भाई जो गोल्ड ETF है जब 2004 में लॉन्च हुआ तो 1.9 बिलियन यूएस डॉलर आए पहले 4 हफ्तों में। उसके बाद एक नैस्डैक 100 करके एक, एक यू नो एक ETF आया था जो नैस्डैक 100 के का जो इंडेक्स है, नैस्डैक की जो टॉप 100 कंपनीज हैं उनका इंडेक्स ETF आया था, उसके अंदर भी 1.6 बिलियन यूएस डॉलर आए थे पहले 30 दिन में। और पहला बिटकॉइन का फ्यूचर ETF है उसके अंदर भी पहले 30 दिन में 1.5 बिलियन यूएस डॉलर एंटर किए थे। अब इसमें मैंने बोला था कि how much you guess how much spot bitcoin ETF के अंदर कितना पैसा आएगा, तो लोगों ने इंटरेस्टिंग रिप्लाई दिए। एक ने बोला कि अ, मनबीर ने कि I expect that much inflows not in the first 30 days but in the first week, मतलब इसका ये कहना है कि पहले हफ्ते में इतना आ जाएगा 1.6 बिलियन या 2 बिलियन यूएस डॉलर। तो 2 बिलियन यूएस डॉलर तो ब्लैक रॉक ही लेके बैठा है, तो I am sure कि इतना तो आ ही जाएगा। सो कहने का मतलब ये कि यहाँ से भी एक अंदाजा लगा सकते हो कि पहले तीस दिन में जो बाकी ETF थे जिसके अंदर you know gold के, ये जैसे ये फ्यूचर्स का ETF है, अब इसके अंदर फ्यूचर्स के ETF में एक्चुअल बाइंग और सेलिंग नहीं होती है बिटकॉइन की, तो इसमें एक्चुअल में आपको बाय और सेल नहीं करना पड़ता, एक्सचेंज पे कुछ मूवमेंट नहीं होती, ये एक फ्यूचर्स का कॉन्ट्रैक्ट होता है। तो जब इसमें 1.5 बिलियन आ गए 30 डेज के अंदर, तो यहाँ तो 12 कंपनीज हैं, 12 कंपनीज का ऑलरेडी आप देख रहे हो फीस वॉर छिड़ चुकी है, तो यहाँ पे आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि काफ़ी पैसा बिटकॉइन के अंदर अगले 30 दिनों के अंदर एंटर कर सकता है अप्रूव होने के बाद। इसीलिए तो एसईसी भी बोल रहे हैं do not FOMO. उसके अलावा यहाँ पे ये देख सकते हैं कि spot Bitcoin ETF applicants file amended S one forms, मतलब जितने भी जो फॉर्मेलिटीज है जो एसईसी ने बोला है, अब कुछ करने के लिए बचा नहीं है। They have almost covered everything. सारी कंपनीज ने अपने अपने लेवल पे they filled up all the relevant forms. यहाँ पे ये ये कंपनीज you know अभी इन्होंने ETF लॉन्च नहीं करा, बट इनकी अगर आप वैसे देखो ना स्टैंडिंग, तो पहले से ये इतना बिटकॉइन होल्ड करते हैं। ग्रे स्केल के पास छह लाख तैंतालीस हजार, मतलब तीन परसेंट बिटकॉइन की जो सप्लाई है वो ग्रे स्केल के पास है। ये ग्रे स्केल का बिटकॉइन ट्रस्ट सोचिए ETF में कन्वर्ट होगा तो इसके पास ऑलरेडी छह लाख तैंतालीस हजार बिटकॉइन है, जो कि तीन परसेंट ऑफ बिटकॉइन की सप्लाई है। कॉइन शेयर के पास forty eight thousand purpose bitcoin ETF के पास पच्चीस हजार। आप ये देख सकते हो कि बिटवाइज जो कि एक एप्लीकेंट है उसका दस हजार बिटकॉइन है। हैशडेक्स जो कि एक एप्लीकेंट है उसके पास आठ हजार आठ सौ बत्तीस और you know तो ये आप देख सकते हो कि ऑलरेडी इन कंपनीज के पास पहले से अपनी अपनी बिटकॉइन की होल्डिंग्स हैं, राइट। तो इसीलिए बिटकॉइन के ETF में इनका इतना ज़्यादा इंटरेस्ट है। यहाँ एक बहुत बड़ी खबर आई है जापान से। जापान के अंदर Mercari has 22 million active user. पता ये क्या है कि जापान का सबसे बड़ा ई कॉमर्स जायंट है, जिसके पास, जिसने ये बोला कि वो बिटकॉइन एक्सेप्ट करेगा पेमेंट्स में। तो 22 मिलियन मंथली एक्टिव यूजर होना किसी एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के पास, जापान का जायंट है, ये इतना बड़ा ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है और वो अब बिटकॉइन के अंदर पेमेंट एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया उसने। तो ये एक बहुत बड़ी खबर है। In person business accepting bitcoin nearly triple, मतलब जो, जो इंडिविजुअल बिजनेसेस हैं, जो सोल प्रोपराइटरशिप जिसे कहते हैं, वो दुनिया में तीन गुना हो गए हैं जो जो बिटकॉइन को एक्सेप्ट कर रहे हैं। तो ये 2023 में ये ट्रिपल हो गए। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेस जो है, छोटे बिजनेसेस भी जो हैं वो बिटकॉइन को एक्सेप्ट कर रहे हैं as a mode of payment. Bitcoin का हैश रेट जो है hits a record of 549 exahash in early 2024 amid rising difficulty and lower hash price. So basically Bitcoin की डिफिकल्टी जितनी ज़्यादा ऑल टाइम हाई पे पहुंच गई है, that means that network is more and more secure. It is impossible to do you know attack on Bitcoin, right. तो तो ये दर्शाता है कि बिटकॉइन का network with every passing year, every passing month, every passing day, irrespective of the price going high और लो, बिटकॉइन को uh, की जो माइनिंग है वो डिफिकल्ट होती जा रही है। You know bitcoin को के ऊपर uh, जो अटैक करना भी उतना ही मुश्किल हो जाएगा। बिटकॉइन के high hash rate just indicates that it is difficult to mine Bitcoin and it is difficult to attack Bitcoin, and it also also shows that there's a rising interest uh, in the mining and uh, ये बढ़ता ही चला जा रहा है। So so this is this is like an all time high. तो ये प्रूफ ऑफ वर्क जिसे हम कहते हैं उसके uh, दर्शाता है कि बिटकॉइन का network is one of the most secure network in the world, right. और उसके बाद ये एक रिपोर्ट आई है, report finds that less illicit crypto activity in nations with full licensing regime in 2023 TRM lab. तो इसका ये कहना है कि 21 जुरिस्डिक्शंस को इसने चेक किया, कवर किया, स्टडी करा और ये 21 जुरिस्डिक्शन 70% ग्लोबल एक्सपोजर जो है crypto का उसको कवर करती है। और इसने ये पाया कि जहाँ पे प्रॉपर रेगुलेशंस है, जहाँ पे क्लैरिटी है, वहाँ पे crypto क्राइम भी कम है। जहाँ क्लैरिटी नहीं है, जहाँ जितनी देरी लगाई जा रही है you know clarity में, वहाँ उतना ही ज़्यादा क्राइम है। सो ये इंपॉर्टेंट है किसी भी देश के लिए कि वो जितनी जल्दी क्लैरिटी ले आएँगे, जितनी जल्दी चीज़ों को रेगुलराइज कर देंगे, उतना ही अच्छा है। और वहाँ पे ये स्टडी ने पाया कि वहाँ उतना ही अच्छा है कि वहाँ पे इलिसिट एक्टिविटीज़ जो है वो कम होती हैं। सो ये इम्पोर्टेंट एक एक इम्पोर्टेंट फाइंडिंग है टीआरएम लैब की, राइट। तो ये थे आज के कुछ इंटरेस्टिंग आर्टिकल्स। आपको क्या लगता है कि बिटकॉइन का स्पॉट ईटीएफ अप्रूव हो गया कि नहीं हो गया है, और आप बिटकॉइन के स्पॉट ईटीएफ के बाद क्या करेंगे? बाय करेंगे, सेल करेंगे या होल्ड करेंगे? क्या ये सेल इवेंट है, क्या ये बाय इवेंट है, या आप होल्ड करके रखोगे, आपको कोई फर्क नहीं पड़ता, आप तो यहाँ पे एक डेढ़ साल या एक छोटी मोटी खबरों के लिए नहीं आए हो, लंबी अवधि के लिए आए हो। तो आपका क्या टेक है, उसको कमेंट करके जरूर बताइएगा। With this thought, thank you very much.